हाय एवरीवन, सो आज इस वीडियो के अंदर अपन पढ़ने वाले हैं Machine Learning का लेक्चर नंबर फोर एंड इस वीडियो के अंदर अपन डिस्कस करने वाले हैं Reinforcement Learning. ठीक है, इससे पहले यार मैंने आप लोगों को पढ़ाया था types of Machine Learning, जो कि दो टाइप की मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दी है, which is supervised learning and the another one is unsupervised learning. So ये दोनों चीज़ें अपन ने देख ली थी, है ना। दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं वो भी देख लिए थे। सुपरवाइज लर्निंग समझ लिया था कि इसमें क्या हो रहा था कि आपको ट्रेनिंग भी दी जा रही थी, ठीक है, इनपुट डेटास के साथ ट्रेनिंग दी जा रही थी। यहाँ पे अनसुपरवाइज लर्निंग में कोई ट्रेनिंग नहीं दी जा रही थी। एंड आज इस वीडियो के अंदर अपन पढ़ने वाले हैं Reinforcement Learning, ठीक है। तो ये आपको पता होगा कि यार सुपरवाइज लर्निंग दो तरीके की थी, फर्दर क्लासिफिकेशन एंड रिग्रेशन, ठीक है। एंड ये जो थी आपको ये भी बताऊंगी कौन कौन सी थी, कमेंट करके ज़रूर बताना, है ना। एक एसोसिएशन थी, दूसरी क्लस्टरिंग थी। तो ये तो इसमें भी थी अनसुपरवाइज लर्निंग में, क्या था, क्लस्टरिंग और एसोसिएशन। सो आज अब अपन इसको पढ़ रहे हैं Reinforcement Learning. अब इसमें कोई फर्दर दो टाइप में ब्रेक नहीं हो रही है। Reinforcement Learning की सिर्फ बेसिक डेफिनेशन है और उसके बाद कुछ नहीं है। देखा जाए तो Reinforcement Learning है क्या चीज़, मैं बताता हूँ। देखो इनमें क्या हो रहा था कि ट्रेनिंग डेटाज मिल रहे थे इनपुट में, इन मतलब ट्रेनिंग मिल रही थी डेटा को, है ना, मशीन को भी। तो यहाँ पे हो रहा था, बट यहाँ पे कोई ट्रेनिंग नहीं मिल रही थी। Reinforcement Learning में भी कोई ट्रेनिंग नहीं मिलेगी, बट एक्चुअली में यहाँ पे क्या होगा कि जो एक एजेंट होगा, है ना, और वो एनवायरनमेंट से सीखता जाएगा। अब एनवायरनमेंट से कैसे सीखेगा, हो सकता है कि कई बार वो स्टार्टिंग में रॉन्ग आउटपुट प्रोड्यूस कर रहा हो, बट कुछ टाइम बाद वो राइट आउटपुट प्रोड्यूस कर रहा होगा। सो एनवायरनमेंट से सीखता सीखता अपना प्रेडिक्ट करता रहेगा, ठीक है। सो जब भी वो राइट आउटपुट प्रोड्यूस करेगा तो उसको एक रिवॉर्ड मिलेगा, एंड वही है Reinforcement Learning, ठीक है। डेफिनेशन देख लेते हैं। तो reinforcement learning is a feedback, मैंने बोला था ना कि फीडबैक बेस्ड लर्निंग है, ठीक है, जिसमें क्या होगा कि एक एजेंट होगा, उसको रिवॉर्ड मिलेगा जब वो राइट एक्शन परफॉर्म करेगा, ठीक है। एंड अगर वो गलत एक्शन परफॉर्म करता है तो उसको एक पेनल्टी मिलेगी, ठीक है। सो ये वही वर्क हो गया कि जैसे अगर तुमने सही टाइम पे काम किया है तो तुम्हें रिवॉर्ड मिल सकता है, अदरवाइज़ तुम्हें पेनल्टी भरनी पड़ेगी, ठीक है। सो Reinforcement Learning यही है, एक फीडबैक बेस्ड लर्निंग है। इसमें क्या होगा कि हर बार फीडबैक होगा और एनवायरनमेंट से बंदा सीखता जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ है। The agent learn automatically, मैं बोला the agent learn automatically with these feedbacks and improve its performance. Very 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 important चीज़। तो ये आपकी मेन इन्फो Reinforcement Learning की डेफिनेशन हो गई। q learning जो है वो इसी पे ही वर्क होती है, ठीक है। तो Reinforcement Learning से ही q learning चलती है। जब आप q learning पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा। The goal of an agent is to get most reward. तो एजेंट का वर्क यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा एकदम राइट एक्शन परफॉर्म करे, जिससे कि उसको रिवॉर्ड ज़्यादा से ज़्यादा मिल जाए एंड उससे uh, क्या हो, परफॉर्मेंस बढ़ जाए, ठीक है।
तो ये जो था शॉर्ट हैंड वे में मैंने आपको बता दिया Reinforcement Learning यही है एक्चुअली में। एंड उससे पहले जो अपन ने डिस्कस किया था वो ऑलरेडी वीडियोस अपलोडेड है। सो आपको लिंक मिलेगा Machine Learning का, है ना, तो कोर्स नाम का लिंक है, वो आपका काम का है जिसके अंदर मैंने ये सब पढ़ा दिया है। ओके, सो ये सब तो Machine Learning से रिलेटेड हो ही गया, जिसमें types of Machine Learning या फिर क्लासिफिकेशन ऑफ Machine Learning सीख लिया अपन ने, तीन तरीके की, तीनों मैंने डिस्कस कर दी हैं। आज की वीडियो में रीइंफोर्समेंट हो गया। एंड एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, कंप्यूटर नेटवर्क का कोर्स भी है, सो वो आप लोग जाके देख सकते हो, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड सिक्स सेमेस्टर के Important Questions अगर किसी को देखने हैं सो वो भी आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो काफ़ी छोटी है बट कॉन्सेप्ट यही था Reinforcement Learning का कि जो एजेंट है मैक्सिमम क्या करेगा, अपना प्रॉफिट या फिर ज़्यादा राइट एक्शन परफॉर्म करेगा, जिससे क्या है उसको मोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा रिवॉर्ड्स पॉइंट मिले एंड उससे क्या होगा कि परफॉर्मेंस इंप्रूव हो जाएगी, ठीक है। तो ये है feedback based learning, reinforcement learning, ठीक है। सो आई थिंक ये पार्ट क्लियर होता है एंड फिलहाल देते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय।